Om Shanti. आज के इस वीडियो में एक माता जी को Shiv baba से साक्षात्कार हुआ कि पूरी कहानी बताने वाला हूं। यह एक सच्ची कहानी है जो आपको एक बार जरूर सुनना चाहिए। बात उस समय की है जब एक ब्रह्मा कुमार भाई जी एक माता जी को इस सृष्टि चक्र के बारे में, आत्मा परमात्मा के बारे बता रहे थे, क्योंकि माता जी के लौकिक पति उनको इस नश्वर संसार में अकेला छोड़कर चले गए थे। तो माता जी यह सोचकर बहुत उदास थी कि उनके बच्चों का क्या होगा, उनका क्या होगा और उनके बच्चों का भविष्य क्या होगा। यह सोचकर अंदर ही अंदर घूंट रही थी। माता जी को तीन पुत्र और तीन पुत्री थी, जिनका लालन पालन की जिम्मेदारी उन पर थी। माता जी किसान थी और मेहनत मजदूरी करके अपने बच्चों का पालन कर रही थी। तो माता जी को भाई जी के द्वारा दिया गया ज्ञान समझ में आया और माता जी इस ब्रह्मा ज्ञान को पूरा करने के लिए ब्रह्मा कुमारी सेंटर गई और सात दिनों का कोर्स करने के बाद उनको इस सृष्टि का माया जाल के बारे, आत्मा परमात्मा के बारे में समझ आया। माता जी खूब मेहनत कर अपने बच्चों को पढ़ाने में लग गई। उनके बच्चे भी आज्ञाकारी और माता जी की तरह ही मेहनती थे। जब बच्चों की पढ़ाई कंप्लीट हो गया, लेकिन बच्चे को उनके जीवन में कुछ खास सफलता हासिल नहीं हुआ था, तो बच्चे घर में रहने लगे और माता जी के साथ उनके कामों में हाथ बटाने लगे। यह देखकर माता जी का मन थोड़ा सा विचलित हुआ कि इतना पढ़ाने के बाद भी उनके बच्चे उस सफलता को हासिल नहीं कर पाए हैं, जबकि माता जी के परिवार के अन्य सदस्य अपने जीवन में अच्छा कर रहे थे। तो माता जी का मन थोड़ा सा विचलित हुआ, लेकिन उन्हें Shiv baba पे पूरा भरोसा था कि बाबा जरूर उनके बच्चों के लिए कुछ अच्छा सोच कर रखे होंगे। एक दिन जब गेहूं के फसल की कटाई हो रही थी और उनके बच्चे भी माताजी के साथ गेहूं काट रहे थे, तो ये देखकर माताजी ने Shiv baba से मन में ही कहा कि बाबा, इतनी मेहनत से मैंने अपने बच्चों को पढ़ाया, लेकिन आज हमारे साथ बच्चे गेहूं काट रहे हैं। यह कहते कहते माताजी की आंखें नम हो गईं, क्योंकि कोई भी मां अपने बच्चों को सफल देखना चाहती है, बच्चे अपने पैरों पे खड़े हो जाएं देखना चाहती है, ताकि उनके बुढ़ापे का सहारा बन सके। यही सोचकर माताजी थोड़ा दुखी हो रही थी, लेकिन उन्हें अब भी Shiv baba पर पूरा भरोसा था। और जब माताजी शाम को घर आई, खाना बनाकर बच्चों को खाना खिलाई और स्वयं भी खाना खाकर जब सोई, तो माताजी को Shiv baba ने माताजी को सपने में दर्शन दिए और माताजी को यह आश्वासन दिया कि मीठे बच्चे सब ठीक हो जाएगा और जीवन में कभी भी मुश्किल वक्त से घबराना नहीं है, बल्कि उनसे डटकर सामना करना है। कुछ ही महीने बाद माताजी के बड़े लड़के की सरकारी नौकरी लग गई और धीरे धीरे मंझोले और छोटे बेटे सबकी एक प्रतिष्ठित सरकारी नौकरी लग गई और माताजी का जीवन थोड़ा सा स्टेबल हुआ। और इसी खुशी में माताजी ने सेंटर पर ब्रह्मा भोज का आयोजन किया और ब्रह्मा कुमार कुमारियों में अपने खुशी बांटी। यह सब माताजी के स्वच्छ हृदय, लगन और तपस्या की वजह से संभव हो पाया। माताजी जहां भी रहती, जिस भी कंडीशन में रहती, बस मन में बाबा को ही याद करते रहती। यह कहानी एक सच्ची कहानी है जो परमपिता परमात्मा पर अटूट विश्वास को दर्शाती है कि आप सच्चे मन और लगन से बाबा की याद में लीन हो जाओ और बाकी बाबा सब देख लेंगे। यह कहानी यही समाप्त होती है।
मिलते हैं आपसे एक नई और सच्ची कहानी के साथ। Om Shanti.